मेरी हर सासों में बाबा साथ नाम तुम्हारा है आज गर मैं फुर्ष उत आसान तुम्हारा है जो मेरी दर्द में रोया करते थे अपने आसों में भी गोया करते थे जिनों ने कुर्वान कर दी अपनी आलादे वो मेरे सपनों को दिल में बसाय करते थे जै भीम से बड़ा कोई संवान नहीं है जो भीम का नहीं वो इंसान नहीं है अरे में तो पूझते थे पत्थरों को मगर मेरे बाबा साथ से बड़ा कोई भगवान नहीं है या इंसान था बड़ा महान बाबा साहब था जिसका नाम यह इंसान था बड़ा महान बाबा साहाब था जिसका नाम पूरे देश के लिए गिया एक अच्छा काम बना दिया हिंदुस्तान का संविधान रोश्णी की कहानी सुर ने लिखी तो चादुनी की कहानी चाद ने लिखी आज हमेंजीने कापूड अर्जकरदेग की हमारा संविधान बाबासी जी मुझसे पूछा गया तेरी जास क्या है तो मैंने का अपणी मिट्टी she always मुझसे पूछा गया तेरी जास क्याक आप का पणी मिट्टी क्या की घंड़व है मेरे जिन्दगी मेरे वतन के काम आए ना खाफा मोत का ना आजी वसहीं का कास मेरे भी नामाए कास मेरे भी नामाए लाग करो वर्थ चाहे थीस करो हजार सत्गुरु के जाति जीवन का उठार हे अरे घुरु जी उम्मीदों के आगे तूट जाना अच्छा नहीं लगता किसी के आगे हाथ फ़लाना अच्छा नहीं लगता मुझे देजे वाले कटार मेरे रखना ये मेरे मालिक तेरे गर के सिवा किसी के दर पर सब जुकाना अच्छा नहीं लगता ना उनर मेरे पास और ना किसमत मेरे पास है रहता पेपिकर क्योंभी सत्गुरु दबिदास मेरे साथ है उठ बंदे सिमरं करिये घड़ी न जाए बीद तू सोया सत्गुरु जागा गुरु से लगा ले तू पीद किसी के आगे हाथ पहलाना अच्छा नहीं लगता मुझे देने वाले कटार में रखना ये मेरे मालिक तेरे दर के सिवा इसके दर बढ़ता जुपाना अच्छा नहीं लगता गुरु